बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ज़्यादा भूख लगे तो ज़ैतून के तेल की खुशबू सूंघने से ज़्यादा भूख नहीं लगेगी। सोते वक्त उल्टा नहीं लेटना चाहिए, वरना आप जल्दी बूढ़े हो जाएंगे। उल्टा लेटने से दिल के दौरे का भी खदशा होता है। जब आपको पेशाब आ जाए तो उसको ज़्यादा देर तक मत रोको, वरना इससे आप जल्दी बूढ़े हो जाओगे। रात के वक्त चाय का इस्तेमाल कम कर दो, क्योंकि रात के वक्त चाय पीने से पेशाब का इन्फेक्शन हो सकता है। ज़्यादा चाय दांतों को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाती है। घी का ज़्यादा इस्तेमाल दिल के लिए बहुत ज़्यादा ख़तरनाक भी हो सकता है। जब भी घर में दाखिल हों तो सलाम करें, आपके घर में खूब बरकत आएगी। औरत की सबसे बड़ी कमज़ोरी ये है कि वो जल्दी एतबार कर लेती है। औरत हमेशा खूबसूरत और जवान नज़र आना चाहती है तो वो अपने गुस्से को दबा कर रखे। ज़्यादा गुस्सा करने वाली औरत जल्दी बूढ़ी हो जाती है। जिस औरत की हाथ की उंगलियां नरम होती हैं, ऐसी औरतें नेक होती हैं। लंबे अंगूठे वाली औरत सखी होती है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर तुम्हें मालूम हो जाए कि खड़े होकर पानी पीने का कितना नुकसान है तो तुम अपने हलक में हाथ डालकर इस पानी को बाहर निकाल दो। अगर तुम देख लो कि तुम्हारे साथ कितनी खौफनाक शक्ल वाला शैतान मुंह लगाकर पानी पीता है तो तुम पानी पीना ही छोड़ दोगे। तन्हाई इंसान के लिए इतनी ही नुकसानदेह है जितनी कि एक दिन में दस सिगरेट पीना। अगर रात को सोने में मुश्किल होने लगे तो अपनी आंखों को चालीस बार तेज़ी से झपकाएं। इस तरीके से आपकी आंखें थक जाएंगी और आपको गहरी नींद आने लगेगी। हफ्ते में एक मरतबा अपने बालों की जड़ों में प्याज का पानी लगाएं और एक मरतबा अंडे की जर्दी का मास्क एक हफ्ते में ज़रूर लगाएं। इस तरह करने से आपके बाल लंबे और घने हो जाएंगे और बालों की जड़ें मजबूत हो जाएंगी और बालों का गिरना बंद हो जाएगा। ख्वाब में शादी होना परेशानियों के ख़ात्मे की अलामत है। जिन लोगों की नज़र कमज़ोर हो वो मकई का आटा इस्तेमाल करें तो उनकी नज़र तेज़ हो जाएगी। बारह दिन तक एक प्याली अंगूर का रस के अंदर एक चम्मच शहद डालकर पीने से इंशाअल्लाह लिकोरिया की बीमारी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। प्याज इस्तेमाल किया करो, ये खून को पतला करता है। हामला औरतें कॉफ़ी पीने से बचें, वरना बच्चे को नुकसान भी हो सकता है। हमेशा पांच तरह के लोगों की सोहबत में रहें। नंबर एक पुर एतमाद, नंबर दो पुरजोश, नंबर तीन हौसला अफजाई करने वाला, नंबर चार खुले जहन वाला और नंबर पाँच शुक्रगुजार।
शदीद नज़ले में, सांस की तकलीफ़ में अदरक की चाय इंतहाई मुफीद है। गले में खराश हो या नज़ला ज़ुकाम रहता है तो चार खुशखुबानियाँ खाकर एक कप हल्की नीम गर्म चाय पी जाएँ। इंशाअल्लाह इससे बेहद फ़ायदा होगा। सोने से कबल रोज़ाना बाकायदगी से बालों में कंघी फेर लेने से सर की जिल्द में खून की रवानगी बेहतर होती है और इससे बालों की जड़ें मज़बूत होती हैं और आपके दिमाग को सुकून मिलता है। कंघी ना करने वाले के बाल झड़ जाते हैं, शर्मीले लोग ज़्यादा काबिल एतमाद होते हैं और होशियार होते हैं। हेडफोन ज़्यादा इस्तेमाल करने से कानों में जरासीम पैदा होते हैं और चक्कर आने का प्रॉब्लम भी हो सकता है। माहवारी के दौरान एक चम्मच नमक गर्म पानी में डालकर नहाएं, इससे आपको बेहद फ़ायदा होगा। ठंडे पानी के नहाने की बजाय इस तरह पानी में नमक डालकर नहाएं। पेट की दवाइयाँ खाने के बजाय आहिस्ता से खाएं, इससे पेट ठीक हो जाएगा। एलर्जी में भी अदरक की चाय पीना बेहद मुफीद है और ये जादुई काम करती है। नहाने से कबल बालों में अच्छी तरह तेल मसल दो, बालों की जड़ें मज़बूत होती हैं। नहाने से पहले ये वाला अमल आप लाजमी करें, आपके बाल इंतहाई लंबे और घने हो जाएंगे और आपके बालों की जड़ें मज़बूत हो जाएंगे। अगर आपकी जिल्द पर जलने के निशानात हैं तो मुल्तानी मिट्टी को और नींबू के रस में विटामिन ए शामिल करके लगाएं, चंद दिनों में निशानात ख़त्म होने लगेंगे। काजू का रोज़ाना इस्तेमाल करने से शुगर के मरीज़ों के लिए काजू खाना बेहद फ़ायदेमंद है। खुदा हर वालिदैन को इतना लंबी उम्र दे कि वो सारी खुशियाँ देख सकें जो उन्होंने अपनी औलाद के लिए मांगी हैं। आमीन। एक बार कमेंट में ज़रूर आमीन लिख दें। अगर मैदे में तेज़ाबियत हो जाए तो खजूर खाने से तेज़ाबियत दूर हो जाती है। मुसलसल और ज़्यादा प्याज खाने से चेहरे पर झुर्रियाँ और छाइयाँ आ सकती हैं। साइकिल चलाने से टांगें मज़बूत होती हैं। जिस औरत में तीन आदतें हों ऐसी औरत से शादी कर लें। ऐसी औरत के मुकद्दर में बेतहाशा दौलत होगी। हमेशा निगाहों को नीचे रखने वाली, कम बोलने वाली, जिसका हुस्न अखलाक खूबसूरत हो। रोज़ाना आधे नींबू का रस और एक चम्मच शहद एक गिलास नीम गर्म पानी में मिलाकर एक महीना पी लो। हाथ या पाँव सुन हो जाते हैं तो इंशाअल्लाह इससे आपको आराम मिल जाएगा। अमरूद के बाद जल्दी पानी मत पियो, वरना आपको इससे बदतरीन हैज़ा होने का अंदेशा होता है। जो लोग गंजे हो रहे हों या सर के बाल बहुत ज़्यादा गिर रहे हों तो वो मूली का रस सर में लगा लिया करें, इससे नए बाल उगना शुरू हो जाएंगे और जो बाल आपके सर में हैं वो भी मज़बूत, उनकी जड़ें मज़बूत हो जाएंगी। सर्दी की वजह से आंखों से पानी आने लगे तो आंखों में सुरमा डाल लिया करें। अमरूद दिल की घबराहट को दूर करता है। गर्म खाने के बाद ठंडा पानी पीना सेहत के लिए बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। अगर अचानक बहुत ज़्यादा खांसी आने लगे तो मिश्री का छोटा सा दाना मुंह में रख लेने से खांसी फ़ौरन बंद हो जाएगी।
डिप्रेशन का मरीज़ चमेली का फूल सूंघ ले, उसको इससे काफ़ी हद तक फ़ायदा होगा। इंसान को कोई चीज़ इतना नहीं तब्दील कर सकती जितना उसके दिल पे गुज़री हुई तकलीफ़ें तब्दील कर देती हैं, और तकलीफ़ भी ऐसी हो जो उसने तन्हा ही झेली होती है। मज़ेदार से टोटके जाने के लिए हमारे एफ एस वॉइस चैनल को लाजमी आप सब्सक्राइब कर दें। आपको इस चैनल पर बहुत मज़ेदार सी वीडियो देखने को मिलेंगी। जब आपको नज़ला हो जाए तो तकरीबन तीन दिन कोई दवाई ना लें और ना डॉक्टरों के पास जाएं। अगर आप शुरू से ही दवाई लेकर नज़ला रोक लेंगे तो फिर आपकी सर में दर्द रहने लगेगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।